जय हिंद साथियों, Agnipath भर्ती योजना के तहत इंडियन एयरफोर्स अर्थात अग्निवीर वायु का ऑनलाइन फॉर्म 24 जून से 5 जुलाई तक शाम 5 बजे तक भरे गए। सो दोस्तों, फाइनल इसका लास्ट डेट कंप्लीट हो चुका है, किंतु दोस्तों इस बार का फॉर्म फिलअप ने सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिए। ऐसा लग रहा था कि Agnipath भर्ती योजना आने के बाद थोड़ा सा निराशा होगी और इसमें फॉर्म कम भरे जाएंगे, किंतु दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। इस बार पिछली बार का भी रिकॉर्ड टूट चुका है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिर इसमें कितना फॉर्म फिलअप किया गया, टोटल कितना फॉर्म भरा गया। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि जो भी लेटेस्ट अपडेट होता है सबसे पहले टेलीग्राम पर सेंड कर दिया जाता है। सो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें टोटल कितने फॉर्म फिलअप किए गए और इसके कंपटीशन का लेवल क्या रह सकता है। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बिल्कुल ऑफिशियल प्रूफ दिखा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक एप्लीकेशन ओपन किया हुआ है, जिसका यहाँ पर आप देख सकते हैं जो फॉर्म नंबर था, जो टोटल फॉर्म भरे गए थे, तो यहाँ पर इसके रजिस्ट्रेशन नंबर में आप देख सकते हैं। सो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो टोटल फॉर्म भरे गए थे ग्यारह बजे तक, वो दस लाख चार हज़ार चार सौ अड़तालीस फॉर्म भरे गए थे। सो दोस्तों ये ग्यारह बजे तक का अपडेट है, अर्थात ग्यारह बजे तक इतने फॉर्म भरे जा चुके थे आज। और दोस्तों आपको पता होगा कि जो लास्ट टाइम था वो पाँच बजे तक था और ग्यारह बजे के बाद बिल्कुल साइट भी नहीं चल रही थी। सो दोस्तों चार घंटे में बहुत ज़्यादा फॉर्म नहीं फिल किए गए होंगे, क्योंकि साइट बिल्कुल भी नहीं चल रही थी, मैंने खुद ही ट्राई किया था। अर्थात यहाँ पर एक टोटल मान के चले तो टोटल जो इसमें फॉर्म फिलअप किए गए हैं वो दस लाख बीस हज़ार फॉर्म फिलअप किए गए हैं। दोस्तों यही टोटल रहने वाला है। और दोस्तों पिछली बार की बात करें तो पिछली बार जो फॉर्म फिलअप किए गए थे वो छः लाख ही फिलअप किए गए थे, किंतु दोस्तों यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि लगभग लगभग दुगना फॉर्म यहाँ पर फिलअप किए गए इस बार। तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर लोगों का इंटरेस्ट रहा। तो चलिए अब बात करते हैं कि कंपटीशन का लेवल क्या रह सकता है, क्योंकि पिछली बार इससे कम ही फॉर्म फिलअप किए गए थे। सो दोस्तों कंपटीशन का लेवल इस बार हाई रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों जो 8000 एनरोलमेंट के बच्चे रुके हुए थे तो वो भी इसमें फॉर्म अप्लाई किए हैं, वो भी इसमें एग्जाम दे रहे हैं। और दोस्तों जो पिछली बार जिनका रिजल्ट नहीं आया है तो उन्होंने भी इसमें फॉर्म अप्लाई किया हुआ है। बाकी यहाँ पर दो साल वैकेंसी नहीं आई थी, तो दो साल कितने न्यू बच्चे ऐड हो गए, क्योंकि आपको पता होगा कि हर साल बोर्ड एग्जाम होते रहते हैं। सो दोस्तों इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा फॉर्म फिलअप किए गए और इसमें कंपटीशन भी बहुत हाई रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों इंडियन नेवी का भी एग्जाम नहीं हो रहा है, अभी केवल इंडियन एयरफोर्स का ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट कराया जा रहा है। सो दोस्तों यहाँ पर कंपटीशन बहुत ही हाई जाने वाली है, तो आप लोग अपनी तैयारी को थोड़ा सा तेज कर दीजिए, क्योंकि आप लोग पिछली बार से कम कंपटीशन ना समझिएगा। तो चलिए दोस्तों, बाकी आप लोग का कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। तो दोस्तों हमने आपको बता दिया कि टोटल जो एग्जैक्ट फॉर्म भरे गए वो दस लाख बीस हज़ार तक फॉर्म फिलअप किए गए। अभी दोस्तों इसका ऑफिशियल भी आएगा ट्विटर पे, तो मैं वो टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा, तो आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। किंतु दोस्तों लगभग इतने ही फॉर्म फिलअप किए गए हैं। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।